Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग communication skill का सेकंड लेक्चर, ठीक है ना। इसका फर्स्ट लेक्चर हम लोगों ने पढ़ लिया था। इसका सेकंड लेक्चर जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं body language के बारे में। body language का क्या मतलब है? body language आप ऐसे खड़े हो, मतलब आपकी बॉडी बता देती है कि आपका मूड क्या है। आप खुश हो तो आप समझ में आता है, आपकी बॉडी के चाल ढाल अलग होती है। आप दुखी हो, सैड हो तो आपके चेहरे से ही पता चल जाता है। आपका चलने का स्टाइल बताएगा कि मस्त हो या दुखी हो, ठीक है ना। तो यही सब चीज़ें जब आप किसी से बात करते हो तो सामने वाले इंसान को कई बार जज हो जाता है, वो जज कर लेता है कि यार इसकी बॉडी, मतलब जिस हिसाब से बात कर रहा था ऐसा लग रहा था क्या है, ऐसा लग रहा था कि यार ये कुछ है ना गड़बड़ लग रहा था मामला मेरे को, सुना होगा इस तरीके से। बस वही सब चीज़ें body language हमें सीखनी है या सीखेंगे आज थ्योरेटिकली, ठीक है ना। और जितना होगा प्रैक्टिकली करके भी दिखाऊंगा मैं क्या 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 पोजीशंस होते हैं, जिससे कि आप लोगों को समझ में आएगा कि जब आप किसी पेशेंट से बात करते हैं तो आपको अपना body language क्या रखना है। इवन आप जब कहीं बाहर भी किसी से बात करते हैं तो body language को उस तरह से रख सकते हैं। फिर है patient interview technique, very important बेटा। जब आप फार्मेसी फील्ड में हैं तो एक पेशेंट से किस तरीके से बात करनी है और क्या बातें करनी है, ये सब देखेंगे आज, मजा आएगा, ठीक है। Again important topic, important chapter from pharmacy point of view and from your career point of view as a pharmacist. Start करें, चलो। तो डेफिनेशन body language का मतलब समझ लें फटाफट क्या है। ओके, तो क्या कह रहा है definition? Body language is the use of physical behaviour. हमारा जो फिजिकल बिहेवियर है, मेरा हाथ कान खुजा रहा हूं, ऐसे ऐसे कर रहा हूं, ऐसे खड़ा हूं, ये जो मेरा फिजिकल बिहेवियर है ये और मेरे एक्सप्रेशंस हैं, मैं हंस रहा हूं, सैड हूं, है ना, ये मेरा फिजिकल एक्सपीरियंस है, एक्सप्रेशन है। एंड मैनरिज्म टू कम्युनिकेट, और मैं किस तरीके से अपनी बात आपसे रख रहा हूं, हंस करके रख रहा हूं, दुखी होकर के रख रहा हूं, चिल्ला करके रख रहा हूं। तो मैनर क्या है आपका बात रखने का? नॉन वर्बली एंड वर्बली दोनों आते हैं इसके अंदर, ठीक है ना, टू कम्युनिकेट नॉन वर्बली, ठीक है। अच्छा, body language है तो body language नॉन वर्बली मतलब आप अपनी बात को किस हिसाब से रख रहे हैं, नॉन वर्बली। नॉन वर्बली मतलब बॉडी की लैंग्वेज से आपका बात कहने का तरीका समझ में आता है। ऑफन डन इंस्टिंक्टिवली, अक्सर ये इंस्टिंक्टिवली होगा, मतलब नेचुरल होगा। जैसे मैं पढ़ा रहा हूं तो जो मेरे एक्शंस होते हैं वो ऑटोमेटिक निकल के आ रहे हैं। क्यों? जैसे कि मेरा उद्देश्य क्या है कि आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा चीजें समझ में आए, तो मेरी बॉडी की लैंग्वेज कुछ वैसे ही मैं बिहेव करूंगा, तो ये इंस्टिंक्टिवली होगा रेदर देन बजाय इसके कॉन्शियसली। मैं सोच समझ के कोई एक्शन नहीं करूंगा कि अच्छा हाँ बच्चे समझाना मैं ऐसा एक्शन कर दूं तो बच्चों को ज्यादा अच्छा समझ में आएगा, नहीं।
मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं तो मेरे अंदर से नेचुरल है, हर इंसान का नेचुरल होता है, हर टीचर का नेचुरल होता है। पढ़ाते वक्त वो अपनी तरफ से अच्छे कोशिश एफर्ट डालना चाहता है, तो उसके हिसाब से जो अच्छा एफर्ट होता है वो उसी हिसाब के एक्शन करता है वो। सेम यहाँ फार्मासिस्ट का रहेगा, ठीक है। नाउ डेफिनेशन होगी लिखने के लिए। Body language plays an essential role in communicating with people. Obviously बात है, body language का बहुत बड़ा रोल होता है ना, हम बात कैसे कर रहे हैं, है ना। जैसे कई बार एक छोटी सी बात बताऊं मैं, हम लोग बातें करते हैं, हम कहते हैं कि यार वो आदमी बात करके गया लेकिन उसके लहजे, लहजे से ऐसा लग रहा था कि वो इंटरेस्टेड नहीं है, बात तो कर रहा था लेकिन इंटरेस्टेड नहीं है, उसके लहजे से लग रहा था। लहजा मतलब उसका body language. Okay, sometime it can send signal stronger than words. कई बार body language के सिग्नल्स वर्ड से ज्यादा स्ट्रॉन्गर होते हैं। आप कह तो रहे हैं लेकिन कई बार आप भांप जाते हैं, यार ये बोल तो रहा है लेकिन बॉडी को देख के लगता है ये काम ऐसा नहीं करेगा, ये काम तो कुछ उल्टा ही करेगा, ठीक है। तो स्ट्रॉन्गर देन वर्ड्स होते हैं, कई बार इसका सिग्नल होता है। Body language is controlled by your subconscious mind, so a reader can understand if there is a difference in what you are saying and thinking. आपको सबकॉन्शियस माइंड है ना, आपकी body language उसके कंट्रोल में होती है। आपको खुद नहीं पता आप क्या कर रहे हो, लेकिन आपको सबकॉन्शियस माइंड में बातें चल रही है। मैं कोई बात बोल रहा हूं तो इतना फास्ट प्रोसेस चल रहा है कि मैं यहाँ सोच करके जो बोलने से पहले यहाँ थिंकिंग हो रही है फिर मुंह से निकाल रहा हूं मैं। तो सबकॉन्शियस माइंड में मेरे को पता है कि अच्छा मैं body language के बारे में समझा रहा हूं, ठीक है ना। तो आपका सबकॉन्शियस माइंड में चलता है और उसी हिसाब से आपकी बॉडी क्या करती है, काम करती है। इसीलिए जो रीडर होता है, सामने वाला पर्सन समझ लो या जो रीड कर सकता है, वो अगर डिफरेंस है आप जो बोल रहे हैं और आपका जो body language हो रहा है उन दोनों में अगर अंतर है तो वो भाप जाता है। Body language often has a great impact in transmitting message to a listener. इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है, ऑब्वियसली बात है, होता है। Body language comprises the gestures and movement. Gesture मतलब हाव भाव, आपका हाथ रखने का तरीका, आपका बोलने का तरीका, आपका देखने का तरीका, आपका खड़ा होने का तरीका, दैट इज कॉल्ड गेस्चर, ठीक है ना। गेस्चर मूवमेंट, मूवमेंट मतलब हाथ के, सर के जो मूवमेंट हो रहे हैं। Okay, body language comprises, body language comprises, comprises मतलब body language के अंदर होते हैं gestures and movement we make of the different part of our body. हमारे अलग अलग बॉडी पार्ट्स के जो हम गेस्चर्स बना रहे हैं, मूवमेंट दे रहे हैं उनको व्हेन कम्युनिकेटिंग विद पीपल। तो एक्चुअली कहीं ना कहीं इस पॉइंट के बाद हमारे पास दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट आ जाता है, एक ये वाला आ जाता है और एक पॉइंट ये वाला आ जाता है। ये तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो लिखने लिखने हैं इसके अंदर। Body language speaks a lot about person's attitude. आप जिस लहजे में खड़े होकर बात करेंगे ना, तो हम कहते हैं ना यार बात तो कर रहा था लेकिन बहुत एटीट्यूड में बात कर रहा था, सुना इस चीज को? तो एटीट्यूड आपका दिखाता है कि आपका एटीट्यूड कैसा है। Now for a strong impression you need to have an open body language. अगर आपको अपना इंप्रेशन स्ट्रांग रखना है तो आपका body language ओपन होनी चाहिए। ओपन से क्या मतलब है? आपकी body language ऐसी होनी चाहिए कि आप किसी का वेलकम कर रहे हैं, ठीक है। वेलकम मतलब आप उससे बात करने में इंटरेस्टेड हैं। अब क्या होती है ओपन body language, इसकी अभी हम बात करेंगे। A good body posture shows that a good personality and confidence. अगर आप एक अच्छे पोस्चर में खड़े हैं, जैसे कि मान लो आप बात कर रहे हैं किसी से, है ना, जैसे ये हाथ है, ऐसे हाथ पीछे करके खड़े हैं, ठीक है, या हाथ ऐसे करके सामने करके खड़े हैं, तो एक अच्छा पोस्चर। अभी आप ऐसे टेढ़े मेढ़े ऐसे खड़े, हाँ बताओ भैया, ठीक है। तो एक अच्छा पोस्चर ये दिखाता है आपकी पर्सनैलिटी और आपका कॉन्फिडेंस, ठीक है। अब ये तो हो गई हमारी किसकी बातें हैं, body language की डेफिनेशन, थोड़ी बहुत इंट्रोडक्शन हो गया इसके बारे में। अब हम बात करें, मैंने बात की ओपन और क्लोज्ड body language, ये क्या होता है, तो आओ देखें। आर्म्स ओपन, हाथ खुले हुए होने चाहिए आपके। लेग्स ओपन, अगर आप बैठे हुए हैं तो आपकी दोनों टांगें अलग हों, एक के ऊपर एक चढ़ी हुई नहीं होनी चाहिए। Hands behind your head, hands behind your head, इस तरीके से, ठीक है। रिलैक्स्ड क्लोथिंग, कपड़े आपके आराम से रिलैक्स वाले हैं। Are some of the examples of open body language. आप ओपन हो यानी कि बात करने में इंटरेस्टेड हो। वाइल आर्म्ड क्लोजेस, आर्म्ड ऐसे क्लोज हैं, over the chest, cross leg, leg एक ऊपर एक क्रॉस हो रखे हैं, लुकिंग डाउन, नीचे देख रहे हैं बात करते वक्त, सामने नजरें नहीं मिला रहे। और away are example of closed body language, ठीक है ना। तो देखो क्लोज्ड body language कुछ एग्जाम्पल है, बैड पोस्चर, ऐसे तिरछे खड़े हैं, ऐसे खड़े हैं, ठीक है। और फिर नॉट इंगेज, यूजुअली नेगेटिव जो होता है इमोशंस या रिएक्शंस, आंखें नीची हैं, हाथ में हाथ रखे खड़े हैं या इस तरीके से खड़े हैं, ये सब क्लोज body language के इशारे हैं, ठीक है ना। So remember it's very important to have an open body exposure while meeting anyone for the first time. जब भी आप पहले बार किसी से मिलें तो ओपन बॉडी पोस्चर रखें, ठीक है। नाउ अब हम इसमें कुछ और बातें करें। फॉरवर्ड और बैक, इसका क्या मतलब है? फॉरवर्ड मतलब आगे, बैक मतलब पीछे। When people are leaning, leaning मतलब झुके हुए हैं फॉरवर्ड। जब आप कोई किसी आप पेशेंट से मिलेंगे, जब काउंसलिंग करते हैं तो क्या होता है, बैठ करके करेंगे ना काउंसलिंग, या उससे बातचीत करते हैं बैठ कर, खड़े होकर बहुत कम संभावना है। जब आप बैठ के करते हैं तो बैठ के ऐसे बैठे हुए हैं तो आप ऐसे टेबल के ऊपर झुक के ऐसे सुनते हैं सामने वाले को, है ना, और एक आराम से रिलैक्स होकर बैठे हैं। तो जब आप आगे झुके हुए हैं, लीन मतलब आगे झुके हुए हैं, and pointing towards you, they are actively accepting और rejecting the message. When people are leaning forward and pointing towards you, जब वो आगे झुके हुए हैं और आपको पॉइंट कर रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, वो एक्टिवली एक्सेप्ट कर रहे हैं और रिजेक्ट कर रहे हैं मैसेज को। या तो वो एक्टिवली आपके मैसेज को अच्छे से समझ रहा है और एक्सेप्ट कर रहा है, या उसको समझ के नकार दे रहा है, मतलब वो एक्टिव है आपको सुनने में, अगर ऐसा पोस्चर है। When they are leaning back, और जब आप ऐसे आराम से बैठे हैं कुर्सी के पीछे होकर के, ठीक है ना, looking up at the ceiling, छत को देख रहे हैं भैया तुम बोलते रहो, ठीक है। डूडलिंग ऑन पैड, ऐसे खेल रहे हैं पैड पे। क्लीनिंग देयर ग्लास, चश्मा उतार ले रहे हैं, ग्लास साफ करने लगे। They are either passively absorbing और इग्नोरिंग इट, यानी कि जो आप बात हो रही है उसको सामने वाला क्या कर रहा है, पैसिवली एब्जॉर्ब कर रहा है, अच्छा तू बोलता रहा मैं सुन रहा हूँ, या इग्नोर कर रहे हैं, ठीक है बोलता रहा मैं सुन रहा हूँ। तो ये फॉरवर्ड और बैकवर्ड, ये भी किसमें आ गया, body language में आ गया आपका, ठीक है। यानी कि अगर आप ऐसी एक्टिविटी करते हैं तो पेशेंट समझ जाएगा कि आप कब एक्टिवली उसे सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, और कब आप उसको इग्नोर कर रहे हैं, समझ जाएगा पेशेंट, ठीक है ना। इंसान सभी हैं, समझ जाते हैं। Body parts involve in the body language, कौन कौन से बॉडी पार्ट हैं? फेशियल एक्सप्रेशंस, Eyes, lips, arms, hands and fingers, ये सब इन्वॉल्व होते हैं। सबका क्या रोल है? अब देखो फेस की बात करें तो face is an important source of information. चेहरे को रीड कर लेते हैं लोग कि अच्छा खुश है कि दुखी है, जो बोल रहा है वो सच में बोल रहा है कि डर, डरा हुआ बोल रहा है, सब समझ में आता है चेहरे से। Since the face can not be easily hidden, चेहरे को आप छुपा नहीं सकते हो आसानी से। It is important source of non verbal communication and communicates a variety of information, और चेहरे से बहुत सारी इंफॉर्मेशन का पता चल जाता है। In addition eye contact, pupil size, जो पीपल का साइज है, and the smile provide additional cues, cues मतलब एक तरह से हिंट टू इन्फॉर्म्ड ऑब्जर्वर, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें कुछ एडिशनल चीजें हैं जो, अ, ऑब्जर्वर को इन्फॉर्म करती हैं आपके बारे में कि आप किस वे में सामने वाले को चीजें को एक्सेप्ट कर रहे हैं, यानी पेशेंट जब आपसे बात कर रहा है तो आप उसको किस तरीके से ले रहे हैं, ये बातें समझ में आती हैं। अब देखो कुछ हिस्से हम समझें, सबको पता है इनके बारे में। पार्ट, फोरहेड, माथा, अगर रिंकल, रिंकल का मतलब आप ऐसे ऐसे हो गया ना, तो इसका मतलब क्या है, गुस्सा। Eyebrows outer edge up, outer edge उठी हुई है, इसका मतलब क्या होगा, गुस्सा। गुस्से में ना आंखें खोल के देखते हैं इस तरीके से। नोज अपवर्ड, ठीक है, कंटेम्प्ट हो जाएगा। नोज है ना, जैसे कि ऐसे ऐसे, ये जो नोज अपवर्ड होती है अपनी। देन आई मूवमेंट सेंटर्ड, आंखें अगर सेंटर पे हैं तो फोकस। गेजिंग अप या गेजिंग डाउन, गेजिंग अप का मतलब आंखें ऊपर करते हैं तो आप सोचते हैं कुछ, सोचने वाली प्रोसेस है। गेजिंग डाउन, गेजिंग मतलब देखना, नीचे की तरफ कर लिया मतलब शेम, आपको शर्म आ रही है। गेज ऑन द साइड मतलब आपको गिल्टी लग रहा है, आपको खराब लग रहा है। वांडरिंग, आंखें इधर हैं कभी उधर हैं, इसका मतलब डिसइंटरेस्टेड और बोर्ड हो रहे हैं आप। ये सब body language है, तो आपको ध्यान रखना है इन सब चीजों में। प्लस आपको दोनों चीजों को ध्यान रखना है कि ये सब एक्टिविटी नहीं करनी है, और अगर पेशेंट ये सब एक्टिविटी करना तो भी आपको ध्यान रखना है कि वो इंटरेस्ट क्यों नहीं है, ठीक है ना। लिप्स, होंठ के बारे में हम लोग जब रिलैक्स होते हैं तो ऐसे रिलैक्स होकर खड़े तो होंठ हमारे खुले रहते हैं हल्के से, ठीक है, तो इसका मतलब आप रिलैक्स हो और खुश हो। टुगेदर चिपके हुए हैं तो पॉसिबली कंसर्न, मतलब आप चिंतित हैं किसी चीज को लेके। Wide open, very happy, very angry, बहुत ज्यादा मुंह खुला हुआ है तो हंसते हुए खुलता है, और अच्छा जब एंगर, गुस्से में चिल्ला रहे हो तो भी मुंह खुल जाता है, तो दोनों केस हो सकते हैं। हाथों की बात करें, आर्म्स की, आर्म्स क्रॉस, क्रॉस हो रखे हैं, एंग्री या डिसअप्रूविंग हो सकता है कि आप सामने वाले को नकार रहे हैं। ओपन है तो मतलब ऑनेस्ट एंड एक्सेप्टिंग, हाँ तो ओपन है तो इसका मतलब आप सामने वाले को सुन रहे हैं और एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो बेटा छोटी सी बात है, एक तरह से कहीं ना कहीं ये body language एक कला है एक तरह से कहीं ना कहीं, जो जब आप प्रोफेशनल फील्ड में आएंगे तो इसकी भी कहीं ना कहीं ट्रेनिंग होती है अलग से। हाथ ऑन टॉप ऑफ हेड, सर के ऊपर है, ठीक है, अमेजमेंट यानी कि आप चौंके हुए हैं, क्या हो रहा है। स्क्रैचिंग हेड, सर खुजा रहे हैं, मतलब आप थोड़े कंफ्यूज हैं। रबिंग आई, आंख मल रहे हैं, मतलब थोड़ा ऐसा लग थके हुए हैं, है ना। मान लो कोई फार्मासिस्ट है, आंख मल रहा है तो पेशेंट समझ जाएगा यार ये तो थका हुआ सा लग रहा है, ठीक है। रबिंग चिन और फोल्डेड, चिन फोल्ड करके ऐसे ऐसे रब रब कर रहे हैं, मतलब थिंकिंग या टिमिड, सोच रहे हो, डरे हुए हो, शर्मा रहे हो, ठीक है। फिंगर, फिंगर अगर इंटरलॉक कर लिया है तो मतलब आप टेंस में, टेंशन में हो। पॉइंटिंग एट यू, तो आप गुस्से में हो। ओके सिग्नल फाइन, ठीक है। V signal peace, V signal okay signal मतलब ओके है ना, ओके बोलते ओके तो फाइन, ठीक है। तो ये सब कुछ हमारे क्या बॉडी पोस्चर्स हैं जो अगर हम बात करते हैं तो ये सारी चीज़ें हमारे कहीं ना कहीं हेल्प करती हैं सामने वाले को समझने में, और सामने वाला हमको भी जज करता है इसी तरीके से, ठीक है। आगे आते हैं अब रिस्पॉन्सिव bodylanguage. अगर आपकी बॉडी रिस्पॉन्सिव है यानी कि पेशेंट आप रिस्पॉन्ड दे रहे हो, पेशेंट समझ जाएगा। रिस्पॉन्स और रिस्पॉन्सिव bodylanguage कैसी होती है? इंगेज, आप सामने वाले से इंगेज हो। तो क्या क्या है इसके लक्षण है? लीनिंग फॉरवर्ड, आप सामने झुक करके उसे सुन रहे हो। ओपन बॉडी होगी, ओपन आर्म होंगे, ओपन हैंड होंगे, ठीक है ना। रिस्पॉन्सिव bodylanguage, तो क्या क्या लक्षण है कि आप रिस्पॉन्ड कर रहे हो, तो क्वेश्चन आ सकता है। ईगर, आप जानने के इच्छुक हो, ईगर मतलब उत्सुकता, ईगर का मतलब उत्सुकता, आप उत्सुक हैं। ओपन लेग होंगे, फीट अंडर चेयर, पैर चेयर के नीचे होंगे इस तरीके से नहीं फोल्ड करके अंदर की तरफ कर लेते हैं। लीनिंग फॉरवर्ड, जब लीन फॉरवर्ड करते हो तो पैरों को फोल्ड करके कहाँ कर लेते हैं, थोड़ा सा चेयर के नीचे आ जाती हैं। रेडी टू एग्री, यानी सामने वाली बात को एक्सेप्ट कर रहे हैं। क्लोजेस्ट पेपर, जो पेपर वगैरह पेन होता है आप उसको रख देते हैं कि हाँ भाई जो तुम कह रहे हो सही कह रहे हो, सुन लें पहले तुम्हें। पेन डाउन, पेन रख देंगे नीचे और hands flat on the table, हाथ टेबल के वैसे फ्लैट रहते हैं, ठीक है। रिफ्लेक्टिव bodylanguage, चिंतनशील, यानी कि सामने वाले की बात को लेकर के आप चिंतित हो, उसको लेकर के कंसर्न कर रहे हो, उसकी बातों को एक तरह से प्रोसेस कर रहे हो। तो लिसनिंग, यानी कि आप प्रोसेस का अच्छे से सुनोगे, तो जब लिसनिंग होता है तो उसमें क्या क्या आएगा? विद हेड टिल्टेड, सर हल्का सा झुका होना, ठीक है ना। लॉट्स ऑफ आई कॉन्टेक्ट, आप लगातार उसकी आंखों में देखोगे और मतलब घूरोगे नहीं, लगातार का लॉट्स ऑफ, बार बार कांटेक्ट करोगे और उसको समझ, समझ रहे हो, जो बोल रहा है उसको समझने की कोशिश कर रहे हो। नोडिंग, समझते जा रहे हो और हाँ हाँ करते जा रहे हो। हाई ब्लिंकिंग रेट, आंखें थोड़ी ज़्यादा झपकाएंगे, जब लगातार देखते हैं किसी को आई कॉन्टेक्ट होते हैं तो आंखों में झपकना थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है। इवेल्युएटिंग, ठीक है, रिफ्लेक्टिंग में एक लिसनिंग हो गया, आप इवेल्युएट भी कर रहे हो उसको। इवेल्युएटिंग के क्या लक्षण है? सकिंग ग्लास, ग्लास निकाल लोगे या हाथ में पेंसिल होगी तो आप थोड़ा सा ना मुंह में डालने लगते हो, सोचने वाली प्रोसेस, इवेल्युएट कर रहे हो, किसी को जांच पड़ताल कर रहे हो उसकी बातों का। स्ट्रोकिंग चिन, कई बार चिन ठोकते हो इस तरीके से, ठीक है। Leg crossed in four, four position, जो टांग के ऊपर टांग रख, टांग रख के इस तरह से बैठते हैं ना हम लोग, ठीक है ना, यानी कि हमारा जो फुट होता है उसको हम लोग कहाँ रख लेते हैं, नी के ऊपर, तो फोर की पोजीशन, जैसे एक पैर ऐसा हो गया नीचे की तरफ और एक पैर ऐसा हो गया, ठीक है ना, तो फोर की पोजीशन बन जाता है। एंकल ऑन नी, है ना, तभी तो बनेगा। बात समझ में आ रही है? मान लो एक पैर तो ये है और दूसरा पैर जो है वो ऐसे करके आ गया इसके ऊपर, अब जैसा भी डायग्राम बन गया है, ठीक है। <laughs> अटेंटिव हो आप, आर्म्स बिहाइंड बैक, आर्म्स आपके पीछे होंगे, आप हंस रहे होंगे और ओपन फीट, आपके पैर खुले हुए होंगे। तो बेटा ये सारे किसके हैं, bodylanguage के लक्षण हैं सारे। अब अगर आप फ्यूजिटिव हो, यानी कि भगौड़ा, भगौड़ा मतलब आप उसको इग्नोर कर रहे हो, उस प्रोसेस से आप भागना चाह रहे हैं, आप उसको सुनना ही नहीं चाह रहे हैं। तो यानी कि उसमें क्या क्या है, आप बोर हो रहे होंगे या कहना या कहना चाहते होंगे let me गो। कई बार होता है ना, बात करते जा रहे हैं करते जा रहे हैं, सामने वाला बोलता जा रहा है और आप चाहते हैं कि इस तरीके से बीच में बोलते हो भाई मैं थोड़ा काम है मैं जा रहा हूँ, यानी कि let me गो। ठीक है, अगर बोर हो रहे हो तो स्टेयरिंग इनटू स्पेस, स्टेयर मतलब देखना, ऊपर देखने लगोगे। स्लम्ड पोस्चर, एक झुका हुआ अजीब सा पोस्चर हो जाएगा आपका। फुट टैपिंग, पैर थपथपाने लगोगे। Let me गो, अगर आप उस प्रोसेस से भागना चाहते हो तो फिट टुवर्ड्स द डोर, आप बात कर रहे हो लेकिन आपके पैर ऐसे होंगे, अच्छा ठीक, हाँ हाँ ठीक, ऐसे है ना, इस तरह, ये दरवाजा मान लो इधर पे, और ऐसे आप बात करोगे, मतलब आप जाना चाहते हो बस, ठीक है। लुकिंग देखोगे और बटनिंग द जैकेट, जैकेट की बटन वगैरह को लगाना, ये सब लक्षण है किसके, let me गो के। रिजेक्शन, अगर आप उसकी बात को रिजेक्ट कर रहे हैं, मान ही नहीं रहे हैं, मतलब मन से रिजेक्ट करना चाह रहे हैं, तो मूविंग बैक, आप पीछे देखोगे, आर्म्स फोल्ड कर लोगे, लेग्स क्रॉस कर लोगे इन इलेवन पोजीशन, यानी कि दोनों पैर आगे स्ट्रेट और ऐसे करके क्रॉस करोगे तो इलेवन पोजीशन आ जाएगा। थाई ऑन नीज, ठीक है ना, जो थाइज है जब ऐसे क्रॉस करते हैं तो थाई जो होती है वो नीज के ऊपर आ जाती है। हेड डाउन, सर नीचे होगा और गुस्से में होगे आप, ठीक है ना। कॉम्बेटिव body language, कॉम्बेटिव मतलब आप अटैकिंग मोड में आ गए हो, आप कहना चाहते हो चुप हो जाओ मुझे बोलने दो, let me speak. तो इसके लिए क्या, फिंगर टैपिंग, फिंगर से टैप कर रहे टेबल को, फुट टैपिंग करोगे, स्टेयरिंग, उसे घूरोगे, एग्रेसिव हो जाओगे, यानी कि एग्रेसिव होने का मतलब क्या है, थोड़े से उत्तेजक हो जाओगे, ठीक है। लीनिंग फॉरवर्ड, आगे झुक जाओगे, फिंगर करोगे उसकी तरफ और फर्स्ट फिस्ट क्लेंच, ऐसे मुट्ठी बंद कर लोगे, ठीक है। डेफिएंट, हैंड्स ऑन हिप और फ्रॉन, गुस्सा दिखाओगे, ठीक है ना। तो ये सब चीजें हैं हमारी कॉम्बेटिव body language आ गई अपनी। नाउ patient interview technique, वो होगी हमारे पास क्या, body language की तमाम बातें, उसमें से जो तुम लोगों को लगता है सब इजी चीजें हैं, कुछ बातें अगर नहीं पता है तो किसका मतलब क्या है वो थोड़ा सा याद कर लेना है और वो सारी बातें लिखनी है। अब बेटा ये बहुत ज्यादा जरूरी है patient interview techniques, ठीक है, ध्यान से समझना इसको कि किस तरह से इंटरव्यू किया जाएगा। तो कह रहा है इंटरव्यू इज अ प्लान। सबसे पहले तुम डेफिनेशन देते किसकी, इंटरव्यू की। इंटरव्यू एक प्ले प्लान्ड, प्लान्ड मतलब पहले से एकदम तैयार किया हुआ कम्युनिकेशन और कन्वर्सेशन होता है विद अ पर्पस, उसका कुछ पर्पस होता है। फॉर एग्जाम्पल टू गेट और गिव इंफॉर्मेशन। ऑब्वियस बात है पेशेंट के साथ इंटरव्यू का क्या मतलब है कि आप उसको इंफॉर्मेशन देंगे और उससे इंफॉर्मेशन लेंगे। Identify problems of mutual concern, और ऐसी प्रॉब्लम ढूंढोगे जिसमें म्यूचुअल कंसर्न, उसका भी कंसर्न होगा, तुम्हारा भी कंसर्न होगा, ठीक है ना। इवैल्यूएट चेंज, जो चेंज वगैरह हो रहे हैं उसको इवैल्यूएट करोगे, टीच करोगे, उसे थोड़ा समझाओगे, प्रोवाइड सपोर्ट, उसको थोड़ा सपोर्ट दोगे, There are two approaches to interviewing, directive and non directive. दो टाइप से होते हैं, डायरेक्टिव और नॉन डायरेक्टिव। खैर वो हमारे मतलब का नहीं है अभी, तो फिलहाल हम यहाँ तक रखेंगे इसको कि ये हमारा क्या हो गया, इंटरव्यू हो गया। ये इंटरव्यू की टेक्निक हो गई, क्योंकि हमें डायरेक्टिव नॉन डायरेक्टिव से इसलिए मतलब नहीं है, क्योंकि हमारा फोकस कहाँ है, patient interview के ऊपर है। ठीक है, patient interview के ऊपर हमारा फोकस है। तो नॉर्मल जो इंटरव्यू होते हैं वो डायरेक्टिव निर्देशित वाले होते हैं और एक नॉन डायरेक्टिव बिना निर्देश वाले होते हैं। अब पेशेंट से इंटरव्यू की बात कर लें तो इंटरव्यू का मतलब क्या हो गया, एक तरह से आदान प्रदान होता है इंफॉर्मेशन का। पेशेंट के साथ किस तरह की इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान होगा, आओ देखते हैं, यहीं से हमारा क्वेश्चन का आंसर बनेगा। The patient interview is the primary way of obtaining comprehensive information. Patient interview सबसे प्राइमरी मेन तरीका है कॉम्प्रिहेंसिव इंफॉर्मेशन, मतलब पेशेंट के बारे में पूरा डिटेल की इंफॉर्मेशन मिलेगी about the patient to provide effective patient centred care. जब पेशेंट की पूरी इंफॉर्मेशन होगी, वो क्या खाता है, कैसे रहता है, कब उठता है, कब सोता है, क्या पीता है, क्या नहीं पीता है, क्या खाता है, ठीक है ना, क्या क्या बीमारियाँ हैं, कब कब क्या क्या होता है, जब ये पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन होगी, इसको कहा गया कॉम्प्रिहेंसिव इंफॉर्मेशन, तब ही डॉक्टर एक उसको या फार्मासिस्ट उसको एक सही सलाह दे पाएगा। अब methodological approach is used to obtain information from the patient. एक मेथोडोलॉजिकल अप्रोच, मेथड होता है, तरीका होता है जिससे कि इंफॉर्मेशन निकाली जाती है पेशेंट से। Usually starting with the determining the patient's chief complaint. शुरुआत वहां से होती है कि भाई तुम्हारी मेन दिक्कत अभी क्या है। पेशेंट बोलेगा आज तो भैया पेट में बहुत दर्द है, जो ही बोलेगा, ठीक है ना। मेन कंप्लेंट से स्टार्ट होती है, also known as the reason for the health care visit. जो मेन कंप्लेंट होती है उसी वजह से वो क्लिनिक में आया हुआ होता है अपने आप को दिखाने के लिए, ठीक है। एंड then delving, उसके बाद डेल्विंग मतलब हम घुसते हैं फर्दर इनटू द एक्सप्लोरेशन और ढूंढते हैं, एक्सप्लोर करते हैं patient's specific complaint and problem, कि आखिरकार उसका मेन प्रॉब्लम क्या है। पेट में दर्द तो बता रहा है, ऐसा नहीं कि मेन दिक्कत कुछ और है जिसकी वजह से पेट दर्द हो रही है। फिर हम उसको खोजने की कोशिश करते हैं और वो पूरा इंटरव्यू के थ्रू होता है, ठीक है। अब कॉम्प्रिहेंसिव patient interview इंक्लूड, जब आप, जब आप एक कॉम्प्रिहेंसिव इंटरव्यू लेते हैं, एक डिटेल इंटरव्यू लेते हैं पेशेंट का, इसके अंदर क्या क्या होता है, inquiring about the patient's medical medication. यहाँ पे हम पेशेंट्स क्या क्या दवाइयां ले रहा है, उसका मेडिकल, पूरा मेडिकल क्या है, उसकी मेडिकल हिस्ट्री क्या रही है, मेडिकल क्या क्या दवाइयां खा रहा है, सोशल कैसा है उसका, सोसाइटी के आसपास कैसे रह रहा है, पर्सनल हाइजीन वगैरह सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन आती है, फैमिली हिस्ट्री क्या रही है, कोई फैमिली में तो ऐसा नहीं है कि बीमारी कोई फैमिली में रही हो करके, as well as through review of systems and possibly of physical examination, ठीक है। पूरा सिस्टम होता है और बाद में फाइनली हम फिजिकली एग्जामिन करते हैं उसकी बॉडी को कि कोई प्रॉब्लम क्या है क्या नहीं। इस तरीके से फाइनली हम इंक्वायरी करते हैं और पूरा पेशेंट का क्या है उसकी बीमारी के काला चिट्ठा खोलते हैं, जिससे कि हमको एग्जैक्ट बातें पता चल सकें।
Now the question that you ask the patient as well as the technique use, जो क्वेश्चन तुम पूछोगे और जो तरीका यूज करोगे, will enable you to learn exactly, वो आपको सक्षम बनाएगी कि आप लर्न करें, जाने हाउ, कब, हाउ कैसे, व्हेन कब, और क्यों पेशेंट टेक ईच मेडिकेशन, कैसे, कब और क्यों पेशेंट ने हर एक मेडिकेशन ली है, as well as about any adverse reaction, और इसके अलावा कभी कोई एडवर्स रिएक्शन हुआ है उसके बारे में, एलर्जीज के बारे में, issues with medication cost the patient may have experience, और साथ साथ में जो दवाइयों की कॉस्ट है उसके साथ अगर कोई उसका इशू है, है ना, कि वो महँगी है दवाइयाँ नहीं ले पाया, तो वो सब चीज़ें हम लोग यहाँ पर क्या होता है, जो पेशेंट से हम इंटरव्यू ले रहे हैं, क्वेश्चन पूछ रहे हैं और जो टेक्निक यूज कर रहे हैं उसमें ये सारे खुलासे हो जाते हैं, इस तरीके से लिया जाता है। Okay, the approach to patient interview and medication history, the approach to patient interview, जो patient interview का अप्रोच है, किस तरीके से हम उससे इंटरव्यू ले रहे हैं, और जो उसकी मेडिकेशन हिस्ट्री है, किसकी, पेशेंट की, will change based on the setting in which you are practicing. आप किस तरह का इंटरव्यू ले रहे हो और पेशेंट की मेडिकेशन हिस्ट्री क्या है, वो चेंज हो जाती है या डिपेंड करती है कि आप किस तरह की सेटिंग में हो। सेटिंग मतलब आप एक community pharmacy के फार्मासिस्ट हो या आप एक हॉस्पिटल फार्मेसी के फार्मासिस्ट हो, ये आपके पेशेंट के इंटरव्यू का जो है तरीका उससे बदल जाता है। ठीक है, for example if the setting is, कह रहा है अगर सेटिंग इज community pharmacy, अगर आप एक community pharmacy के फार्मासिस्ट हो and you are responding to a problem, और आप पेशेंट की एक प्रॉब्लम को रिस्पॉन्ड कर रहे हो, उसे जांच पड़ताल कर रहे हो, that may allow for self care. अब वहां पर क्या है, सेल्फ केयर के पेशेंट तो वो है ना, चलता फिरता आया है, वो अपनी देखभाल खुद कर सकता है। ठीक है, your question will be directed at meticulously characterising the, तो आपके जो सवाल हैं, your question will be directed इस प्रकार होंगे जो एकदम बारीकी से कैरेक्टराइज करेंगे द पेशेंट्स कंप्लेंट, कि पेशेंट की एग्जैक्ट कंप्लेंट क्या है, एंड ऑब्टेनिंग स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, और एक खास इंफॉर्मेशन को ऑब्टेन करेंगे वहां से उसके पास से, that will influence. जब वो इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, उस इन, वो इंफॉर्मेशन प्रभावित करेगी आपके असेसमेंट को, आपकी जांच पड़ताल को, and plan for the patient, और पेशेंट को किस हिसाब से आगे ठीक करना है उस प्लानिंग पे असर डालेगी। तो यानी कि आप community pharmacy है, थोड़ी सी चीजें बदल जाती हैं। और अगर हाउएवर अगर आप if you are in hospital pharmacy, अगर आप हॉस्पिटल फार्मेसी में the focus of the interview may need to be modified based. अब यहां थोड़ा सा मॉडिफिकेशन आ जाएगा, जो ऊपर था वो नहीं रहेगा। क्यों?
बेस्ड ऑन पेशेंट कंडीशन, भाई वहां पे ज्यादातर पेशेंट क्या होते हैं, एडमिट है, यानी कि वो सेल्फ केयर नहीं कर सकते हैं। The patient's condition and unit और department in which he और she is being cared, दो चीजों पर डिपेंड कर रही है कि पेशेंट की कंडीशन क्या है और किस डिपार्टमेंट में, हार्ट वाले डिपार्टमेंट में है, लंग्स वाले में है, किडनी वाले में है, किस डिपार्टमेंट में है, उसके अकॉर्डिंग उसका क्या होगा, होगा क्वेश्चनिंग वगैरह रहेगी, ठीक है। The patient need may be met, जिससे कि उसके आधार पर जब वो क्वेश्चनिंग करेगा, जिससे कि पेशेंट्स की जो ज़रूरतें हैं उसको वो आंसर मिल सके। तो ध्यान रखना, community pharmacy और हॉस्पिटल फार्मेसी दोनों में ही कहीं ना कहीं थोड़े से क्वेश्चंस चेंज हो जाते हैं। ओके, अब कह रहा है रिगार्डलेस ऑफ द सेटिंग, भले ही सेटिंग कोई भी हो, चाहे community pharmacy की हो चाहे हॉस्पिटल फार्मेसी की हो, your goal during the interview will be the provide, will be to provide patient centre care. आपका जो गोल होगा वो बस यही है कि आप पेशेंट सेंटर केयर, यानी कि आपका उद्देश्य मेन ये है कि पेशेंट को सेंटर में रखते हुए आपको केयर करनी है। This can be accomplished by combining your pharmacotherapeutic. ये कैसे होगा? ये इस प्रकार से पूरा होगा कि जब आप अपनी फार्माकोथेरेपेटिक नॉलेज को कंबाइन करोगे with a solid foundation of excellent communication. Pharmacotherapeutic knowledge को आप अपनी एक्सीलेंट कम्युनिकेशन के साथ मिक्सअप करोगे, तब जाकर के पेशेंट से सारी इंफॉर्मेशन निकाल पाओगे और तब आप पेशेंट इंटरव्यू स्किल को अच्छे से सीखोगे और पेशेंट सेंटर्ड केयर कर पाओगे। बात समझ में आ रही है? तो लिखने के तरीके हैं, यहाँ से जो बात मैं हिंदी में बोल रहा हूँ आप उसको हिंदी में नोट करके या सिंपल भाषा में भी कर सकते हैं, ठीक है, और शॉर्ट भी कर सकते हैं इसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नाउ अब स्किल कौन कौन से हैं? These skills and questioning technique, questions की टेक्निक। अगर ऊपर का ना लिखो तो आपको ये तीन चीजें लिखनी है। क्वेश्चन की टेक्निक क्या क्या रहेगी, उसमें क्या क्या बातें रहती हैं। एक्टिव लिसनिंग, कायदे से सुनना है, एम्पैथी दिखानी है, building rapport, open ended question होने चाहिए, क्लोज एंडेड क्वेश्चन क्या होते हैं, ठीक है ना, और कब पूछे जाएंगे। ओपन एंडेड, एंडेड भी पूछे जाते हैं और क्लोज एंडेड भी पूछे जाते हैं, लेकिन कब पूछे जाएंगे वो आपको समझना है। लीडिंग क्वेश्चन भी होने चाहिए, क्या होते हैं, साइलेंस, आपको कभी-कभी चुप भी रहना है, वाई क्वेश्चन भी होंगे कि क्यों भैया ऐसा क्यों, और नॉन वर्बल कम्युनिकेशंस के कुछ क्यूज भी होंगे यहाँ पर, यानी हिंट भी होंगे जिससे कि आप नॉन वर्बली, नॉन वर्बली भी उससे क्या करोगे, कम्युनिकेट करोगे। बात समझ में आ रही है? Now active listening, active listening का मतलब क्या है? The first communication skill to be mastered is listening. Communication का सबसे पहला स्किल है आप अपने आप को सुनने के लिए मास्टर करें। सामना जो बोल रहा है उसको सुने, पहले ना बोल पड़े, सुने, उसको समझे और फिर उससे बात करें। सबसे पहला कॉन्सेप्ट क्या है, आपको लिसनिंग होना है, स्पेसिफिकली एक्टिव लिसनिंग। क्या होते हैं एक्टिव लिसनिंग? लिसनिंग में भी एक्टिव लिसनिंग, आओ देखें। Listening is defined as hearing. Listening का मतलब आपको सुनना है। व्हाट इज बीइंग सेड, जो कहा जा रहा है, वेयर एज एक्टिव लिसनिंग, जबकि जो एक्टिव लिसनिंग होती है इज अ डायनेमिक प्रोसेस। ये एक डायनेमिक प्रोसेस है। डायनेमिक मतलब चलायमान, जहां पे प्रोसेस हो रही है। That include both hearing what is being said, यहां पे आपको दोनों चीजें करनी है, जो कहा जा रहा है उसे सुनना भी है, एज वेल एज प्रोसेसिंग।
And interpreting the words, साथ साथ में आप जो शब्द कहे गए हैं उसको दिमाग में प्रोसेस भी करना है कि क्या कह रहा है, वो क्यों कह रहा है, उसको समझना है अच्छे से। डाटा स्पोकन जो बोले गए, to understand the complete message that is being delivered, जिससे कि आप पूरा मैसेज को समझ सकें जो कि सामने से आया है। Whereas listening is passive process, केवल लिसनिंग सुनना एक पैसिव प्रोसेस है, हम खड़े हैं, बातें आ रही हैं, हम सुन रहे हैं, उसको प्रोसेस नहीं कर रहे, ठीक है। Active listening requires the listener to be consciously choose to give the patient's attention. Active listening में क्या होता है, ठीक है, uh, consciously choose to give the patient's attention, यहाँ पे आपको पेशेंट को अटेंशन देना है, and concentration that is free of distraction and interruption both external and internal. और जब आप उसको पेशेंट को कॉन्शियसली चूज, मतलब आप पूरा जानबूझ करके एकदम ध्यान लगा करके पेशेंट को अटेंशन देंगे और कंसंट्रेशन करेंगे, फोकस करेंगे बिना किसी डिस्ट्रैक्शन और इंटरप्शन के। अब जो डिस्ट्रैक्शंस और इंटरप्शंस होते हैं, यानी कि जो दखलंदाजियां हो सकती हैं, वो दो तरह की हो सकती हैं, एक्सटर्नल और इंटरनल। जब आप पेशेंट से इंटरव्यू ले रहे हैं तो आपको कुछ एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शंस मिल सकते हैं, जैसे कि इसमें क्या-क्या है, और इनको अवॉइड करना आसान होता है। These are easier to avoid, ठीक है। तो external distraction include ringing telephone, telephone बज रहा है तो आपको साइलेंट रखना है। फ्लिकरिंग कंप्यूटर स्क्रीन, मान लो आपके सामने कंप्यूटर रखा हुआ है और आप सामने बैठ के बात कर रहे हो और कंप्यूटर स्क्रीन बार बार फ्लिक कर रही है, यानी कि झिलमिला रही है। And other infringing personal, infringing personal मतलब कुछ ऐसे लोग बीच में आ जाते हैं कि हेलो हाय करने के लिए परेशान कर रहे हैं। एंड और अदर ड्यूटीज, या जब आप इंटरव्यू ले रहे हैं तो आपको कोई और ड्यूटी का काम आ गया है, तो ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए, इसको तो आप अवॉइड कर सकते हैं। इंटरनल डिस्ट्रैक्शंस क्या होते हैं? <clears throat> इसके दो रीजन होते हैं। मैनी मैटर्स, बहुत सारे जो मैटर होते हैं unrelated to the patient in front of you, जो पेशेंट से रिलेटेड रखते ही नहीं है, मे ऑक्यूपाई योर माइंड, मतलब बात तो कर रहे हैं पेशेंट से, लेकिन आपके दिमाग में चल कुछ और रहा, किसी और की बातें चल रही हैं, किसी और को लेकर के आप सोच रहे हैं। पहली चीज, it is difficult, uh, it is difficult com-, uh, communication skill to perceive what the patient is saying. ये काफी मुश्किल है कि जो पेशेंट कह रहा है हम उसको उसी हिसाब से सुने या माने, विदाउट टेंटिंग। टेंटिंग मतलब बिना छेड़छाड़ के, किससे छेड़छाड़ करनी है। मान लो पेशेंट ने कुछ कहा है कोई बात, तो हमारा दिमाग क्या होता है, अच्छा इसने ये बात बोली, तो हमारा दिमाग कहता है इसने ये बात इसलिए बोली होगी, हम पहले उसे जज कर ले रहे हैं, तो टेंट कर दिया हमने उसे, उसे छेड़छाड़ कर दी। His और her message with your personal judgement, यानी कि वो कोई अपनी बात कहना चाह रहा है, ठीक है, अब वो कह रहा है भैया हमें मलेरिया हो गया, तो हम सीधा बोलते हैं सीजन चल रहा है, मच्छरदानी लगाई नहीं होगी, हमारे दिमाग में बात पहले आ गई। लेकिन वो अब आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि वो ये बात कहना चाह रहा है भैया कि हम यहाँ तो मच्छरदानी लगाते थे लेकिन हम बाहर गए थे तो वहाँ से हो गया, आपने उसकी बात पूरी सुनी नहीं, आपने पहले जज कर लिया उसको, ठीक है ना। तो ये सब चीजें इंटरनल डिस्ट्रैक्शंस होते हैं।
अब the second reason is more difficult, यानी कि इंटरनल वाला ज्यादा डिफिकल्ट है टू एड्रेस। एड्रेस मतलब उसको रिमूव करना एक तरह से, बिकॉज इंस्टिंक्ट, जो इंस्टिंक्ट होते हैं यानी कि हमारे अंदर से जो ख्याल आते हैं किसी के लिए जो हम जज करते हैं, ऑफन लीड अस टू जज और evaluate what the patient is saying, ठीक है ना। वो जो अंदर से हमारे इंस्टिंक्ट आ रही है, जैसे मैंने अभी बताया कि उसने कहा मलेरिया हो गया तो हमने कहा कि मच्छरदानी लगा लेता तो कुछ नहीं होता, लेकिन हमें क्या पता वो तो रोज लगाता मच्छरदानी, लेकिन बेचारा काम से बाहर गया था वहाँ से लेके आ गया मलेरिया, ठीक है। तो ये इससे क्या होता है, बिकॉज जो इंस्टिंक्ट होते हैं ऑफन लीडर्स, इसकी वजह से हम लोग अक्सर कहाँ चले जाते हैं, जज कर लेते हैं या उसको ऐसे जांच पड़ताल कर लेंगे या उसको रॉन्ग तरीके से उसको जांच लेते हैं, ठीक है। The patient saying based on our own frame of reference, हम अपने तरीके से अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस से कि हमने क्या सोचा उसी हिसाब से पेशेंट होगा, ये हम इस तरह से जज कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी है, as you prepare for a patient who has been referred to you for smoking cessation. अब तुम्हारे पास कोई पेशेंट आया है जो स्मोकिंग को रोकना चाहता है और उसके लिए काउंसलिंग करने आया है बेचारा कि भाई हमें स्मोक छोड़ना है मेरे को। You read in several progress notes that, अब तुम बहुत सारे नोट्स में आपने काउंसलिंग करी है जहाँ से आपने ये जाना है ज्यादातर कि refuses to give up smoking, कि मना करना कि हम स्मोकिंग नहीं छोड़ पाएँगे, ठीक है। As, as you meet with that patient in your mind, you may be thinking that it's so difficult to give up smoking and most people don't really want to give up smoking, ठीक है ना। तो अब क्या है, जो पेशेंट आया है वो क्या है, स्मोकिंग छोड़ना चाह रहा है बट रिफ्यूज, छोड़ नहीं पा रहा है। तो अब आपके दिमाग में क्या बात आ रही है, आप क्या सो-, सोच रहे हो, आप क्या सोच रहे हो, most people don't really want to give up smoking. ज्यादातर लोग क्या होते हैं, कहते तो हैं कि हम छोड़ेंगे लेकिन छोड़ना नहीं चाहते हैं। तो वो ऐसे तुम भी हो गई, ये हमारे दिमाग में पहली बात आ गई, लेकिन रियलिटी में वो छोड़ना चाह रहा है। आप उसको सुने ही नहीं कि किन कारणों से वो नहीं छोड़ पा रहा है, ठीक है। तो ये हमारे दिमाग में पहले एक बात आ गई, based on your previous encounter, जो आपने पहले इनकाउंटर मतलब पहले लोगों से बातचीत करी है, वहाँ से आपके दिमाग में एक बात बैठी कि दो लोग तो छोड़ना चाहते हैं, उसमें से दस लोग, दस में से दो तो छोड़ना चाह रहे हैं, लेकिन जो आठ लोग हैं वो केवल बहाने मार रहे हैं, वो छोड़ना नहीं चाह रहे हैं। तो आपने वैसे ही परसेप्शन बना लिया है, ठीक है ना। After reading the patient notes you preconception may be strengthen. Patient का नोट्स जो था, जो उसने लिख के दिया था ना कि हाँ मैं छोड़ना चाहता हूँ वगैरह वगैरह, उससे आपका जो प्री कंसेप्शन आपने जो पहले सोच रखा था वो आपका और भी ज्यादा स्ट्रांग हो गया। Therefore as your patient is talking about reason why it is difficult for him, इसीलिए जब आपका पेशेंट आपसे बात कर रहा है कि आ-, वो क्यों नहीं छोड़ पा रहा, क्यों मुश्किल है उसके लिए टू क्विट स्मोकिंग, स्मोकिंग छोड़ना, your mind is hearing what is being said but is interpreting. आपका दिमाग सुन तो रहा है कि वो क्या कह रहा है कि हाँ छोड़ना चाह रहा हूँ, बट आपका दिमाग तुरंत उसको क्या कर दे रहा है, इंटरप्रेट कर दे रहा है, अपने आप से ही जज, जजमेंट दे दे रहा है। It is, uh, it, it as excuses rather than reason, कि ये तो बहाना है, बजाय इसके कि कारण के कि हम क्यों नहीं छोड़ पा रहे। That you may be able to address with the patient to assist him in quitting smoking. जिस पेशेंट को आप स्मोकिंग छोड़ने के लिए काउंसलिंग करा रहे हो, इंटरव्यू ले रहे हो, बजाय इसके कि आप उसे कारण सुनो, आपने उसको आपका दिमाग कह रहा है अरे यार बहाना मार रहा है ये, ठीक है। तो ये चीजें होती हैं। तो आपको इसीलिए क्या होना है, एक्टिव लिसनिंग होना है, एक्टिव लिसनर बनना है, समझना है सामने वाले को, है ना। दूसरा क्या रीजन था कि आप जिस वे में पेशेंट अपने आप को रख, रखना चाह रहा है, आप भी वहीं बैठ करके उसको देखें और समझें। क्लियर है बातें? Now second empathy, वो तो हो गया लिसनिंग वाली बात, जब सुनेंगे नहीं उसे समझेंगे नहीं तो बात कहां से बनेगी। अब आती बात अपने पास क्या, एम्पैथी। एम्पैथी क्या होता है? एम्पैथी का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है कि आप, बहुत रेयर होता है लेकिन ऐसा एग्जैक्ट जहां पर एक बंदा बैठा है और जो फील कर रहा है, आप ठीक वहीं पर अपने आप को इमेजिन करके फील करें, तब आप जाकर के उसका दर्द को समझ पाएंगे, जो कि हर कोई नहीं कर पाता है, ठीक है ना। कहते हैं ना लोग कि मेरी जगह आके देखो तब पता चलेगा। तो यहां पर वही चीज हो रही है, empathy. Empathy defined as the intellectual identification, intellectual मतलब दिमाग से, विद और vicarious, vicarious experiencing of the feeling. Vicarious experiencing of the feeling का मतलब क्या है, आपको ठीक वहीं पे सेट होना है, बैठना है जहां पे पेशेंट है। तो विकेरियस का मतलब समझाया हुआ है, experienced in the imagination through the feeling और एक्शन ऑफ अनदर पर्सन। आप उसको इमेजिन कर लिए कि अच्छा मान लो सपोज किसी को बीमारी है, तो आपने इमेजिन कर लिया कि अब मेरे को बीमारी है, मैं खा नहीं पा रहा, मैं पी नहीं पा रहा, मेरी फेवरेट चीज सामने रखी है, मैं नहीं खा पा रहा बीमारी की वजह से, मुझे कैसा फील होगा। तो आपने इमेजिनेशन किया उसको अपने ऊपर, that is called empathy. ठीक है, बात समझ में आ गई। The term empathy and sympathy are often confuse, दोनों से कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग कि एम्पैथी और सिंपैथी क्या है। Sympathy is when you feel sorry for the patient. Sympathy मतलब क्या है, जब पेशेंट के लिए सॉरी फील करते हो, अरे यार ठीक नहीं हुआ तुम्हारे साथ ये, ठीक है। But do not feel the same emotion, whereas आप वो इमोशंस फील नहीं कर रहे हो जो पेशेंट फील कर रहा है। आपने कहा कि यार अच्छा नहीं हुआ। But whereas empathy is when you place yourself in your patient situation, जब आप अपने आप को पेशेंट की सिचुएशन पर रख देते हो एंड रिस्पॉन्ड, और फिर रिस्पॉन्ड करते हो based on either similar personal experiences और थ्रू विकेरियस अंडरस्टैंडिंग। और वही सारे जो सिमिलर जो एक्सपीरियंस है उसके क्या कहते हैं पेशेंट के, आप सेम उसको अपने ऊपर डाल रहे हो, इमेजिनेशन कर रहे हो, थॉट कर रहे हो प्रोसेस को, और फिर सोच रहे हो कि अरे यार ये तो बड़ा खराब, मेरे साथ मेरे को सोच करके ऐसा लग रहा था, उसके साथ तो रियल में है ये, ठीक है। Empathy can be shown in several ways. Empathy को हम लोग कई तरीकों से शो कर सकते हैं and each way will depend upon the particular patient as well as the situation. और हर एक वे डिपेंड करेगा, ठीक है, कि पेशेंट कौन सा मरीज, कौन सी डिजीज का है और क्या सिचुएशन है। फॉर एग्जांपल, नोडिंग योर हेड, आप सर हिला रहे हैं, वो बोल रहा है, आप सर हिला रहे हैं। मेकिंग अ स्टेटमेंट, आप उसने कुछ बोला और आपने कुछ स्टेटमेंट दी उसके ही फेवर में, उसकी बात को रखते हुए। और asking a follow up question, यानी कि या उसने कोई बात बोली है उसी से रिलेटेड एक ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जहाँ पेशेंट को लगेगा अरे यार इसने तो मेरी बात को एकदम समझ लिया लग रहा है, तभी इसने अलग सवाल किया मुझसे। कैन शो एम्पैथी, ठीक है। एडिशनली, इसके अलावा it is important to distinguish between empathetic statement and the assumption. एक प्रॉब्लम और आती है, हम लोग जब, अ, पेशेंट से बात कर रहे होते हैं तो एक एम्पैथेटिक है ना स्टेटमेंट जो हमने दी है और जो एजम्पशंस मान करके स्टेटमेंट देते हैं, इन दोनों में फर्क नहीं कर पाते हैं। क्या अंतर है दोनों में, आओ देखते हैं, ठीक है। तो that you know exactly what the patient feeling. Okay, for example saying to your patient who has been diagnosed with cancer. Suppose तुम्हारा जो पेशेंट है उसको कैंसर डायग्नोज हुआ है, मतलब पता चला कि उसको कैंसर है, ठीक है, और आप उससे कह रहे हो, सेइंग कर रहे हो, कह रहे हो I know just how you are feeling, मुझे पता है कि आप कैसा फील कर रहे हो। My grandfather had cancer and it was such a shock to all of us, और ये हमारे सबके लिए एक बहुत बड़ा झटका था। At first he was just so overwhelmed and upset, ठीक है ना। तो एट फर्स्ट शुरुआत में वो बहुत ज्यादा देखते थे घबरा गए, बहुत ज्यादा परेशान से हो गए और दुखी हो गए थे। तो ये जो बात आपने उससे बोली तो वो कहेगा यार इसने तो जनरल बोल दी बात कि हाँ हमारे दादा को भी था तो इसलिए हमें पता है कि ऐसा ऐसा होता है करके, मतलब आप वहाँ पे टच नहीं हुए उससे जा करके, ये आपने अपने एजम्पशंस के आधार पर बात कर दी। अब देखो, may make the patient feel like you are not truly listening to her. अब यहाँ पर पेशेंट कहेगा यार मुझे कैंसर हुआ है और आप कह रहे हो कि मेरे दादा को भी कैंसर हुआ था, तो ये कौन सी बात होगी। तो पेशेंट को क्या फील होगा कि आपने मेरे को सही सुना नहीं, but rather assuming that she will respond like anyone else with a cancer diagnosis, it may be better to say, बजाय वो कह रहा है कि बजाय इसके कि एज्यूम करके ये बात बोलने के बजाय आप ये बात कह सकते हो I know from some personal experiences, मुझे अपने कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस से, अ, चीजें पता है, that finding out about cancer can be very overwhelming, कि जब कैंसर का पता चलता है तो बहुत दर्द होता है, बहुत मन खराब हो जाता है। हाउ आर यू फीलिंग, आप कैसा फील कर रहे हैं। अब बात आपने मतलब उसको लेकर, आपने पहले क्या बोल जा रहे मेरे दादा को भी हुआ था, दुखी हो गए थे। अब आप कह रहे हो कि मुझे पता है कि जब ऐसा होता है, मेरे को मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस रहे हैं, ऐसे लोगों से मिला हूँ मैं, वो बहुत दुखी होते हैं, आप कैसा फील कर रहे हैं। तो अब आप उसे जुड़ करके बात कर रहे हैं, ठीक है, दिस इज कॉल्ड एम्पैथी। अब आती है अगली बात, बिल्डिंग रैपर्ट। आप उसके साथ एक तालमेल बैठा रहे हैं, यानी कि रैपर्ट एक तरह का तालमेल होता है, रैपर्ट का मतलब क्या होता है, तालमेल। तो जब आप पेशेंट के साथ तालमेल बैठा लेंगे तो पेशेंट आपको सारी बातें बताने में हिचकेगा नहीं, शर्माएगा नहीं।
तो building a good rapport sets the tone for the interview. अगर एक अच्छा रैपर्ट तालमेल बैठ जाता है तो एक इंटरव्यू का एक अच्छा टोन हो जाता है, मतलब एक इंटरव्यू काफी अच्छा चलता है। And allow the patient to feel comfortable, patient comfortable हो जाता है जब तालमेल हो गया, ठीक है। Thereby making the lines of communication more open and honest. और अब जो कम्युनिकेशन होता है वो बहुत ज्यादा ओपन और ऑनेस्ट, ऑनेस्टी से होता है। पेशेंट अपनी सारी बातें खुल के बताता है। आगे आते हैं, पेशेंट्स में समटाइम विद होल्ड इंफॉर्मेशन। अब ये तो हो गई रैपिड बिल्डिंग से क्या फायदे हुआ हमको। अब कह रहा है कि क्यों बनाना है रैपिड बिल्डिंग, तो कह रहा है पेशेंट में समटाइम विद होल्ड, विद होल्ड मतलब रोक लेता है, इंफॉर्मेशन रोक लेता है। इफ दे फील अनकंफर्टेबल, उसे लगता है कि नहीं यार इसको बताना सही नहीं लग रहा मेरे को, तो वो अपनी बातें नहीं बताएगा। और anxious about sharing their complaint, और कई बार चिंतित होता है कि यार मैं अपनी बात बताऊं कि ना बताऊं अगर रैपिड बिल्डिंग नहीं हुआ है। Because of lack of feeling respected, वो देख रहा है कि यार सामने वाला बंदा मेरी रेस्पेक्ट तो कर नहीं रहा है, तो मेरी बीमारी की क्या इज्जत करेगा। इज्जत करने का मतलब है कि मैं बीमार हूं तो मजाक ना उड़ जाए मेरा कहीं, ठीक है। Okay, feeling respected, feeling as though their words are not being heard, या तो उसे ये फील हो रहा हो कि उसका रेस्पेक्ट नहीं है, या ये फील हो रहा है कि उसके शब्द सुने नहीं जा रहे हैं, नॉट बीइंग हर्ड, और quite simply not knowing who you are and what your role is, और या सिंपली वो समझ नहीं पा रहा कि भाई तुम हो कौन, तुम मुझसे इंटरव्यू लेने तो आ गए हो, तुम हो कौन और तुम्हारा रोल क्या है, who you are and what your role in their care, उसकी देखभाल में तुम्हारा रोल क्या है, वो कई बार समझ ही नहीं पा रहा है। Therefore starting the interview by greeting the patient by name, तो इसीलिए जब भी आप इंटरव्यू शुरुआत करें तो पेशेंट का नाम लें, making sure you are pronouncing the patient's name correctly. ध्यान रखें पेशेंट का नाम, नाम जितना सही अच्छे से लोगे उतना पेशेंट खुश होता है, खासकर वो पेशेंट जिनके नाम थोड़े से लेने में दिक्कत होती है। Asking how he और she prefer to be addressed, और उसे पूछ रहे हैं कि मैं आपको कैसे एड्रेस करूं, एड्रेस मतलब बुलाऊं, मिस या मिस्टर कह के या आपका नाम बुला करके। And adding a title to his और हर नेम, टाइटल जोड़ दो, मिस्टर श्याम आप कैसे हैं, ठीक है। If preferred will indicate your interest in the patient and show that you care, ठीक है, ओके, और इंडिकेट करें अपना इंटरेस्ट पेशेंट के अंदर और शो करें डैट आपको उसकी परवाह है। You should also give your name and title and then briefly describe the purpose of the interview. आपको भी अपना नाम और टाइटल कि मेरा नाम राम है, मैं यहाँ फार्मासिस्ट हूँ और आपको आपकी देखभाल के लिए मैं यहाँ पर हूँ, ठीक है ना। जब आप पूरी बात बता दोगे तब जाकर के वो इंटरव्यू एक रैपिड बिल्डिंग हो जाती है। For example you could say hello mister Smith, my name is Ankur Kumar, I am the pharmacist who is a part of your medical team. Hello mister Smith, मैं अंकुर हूं और मैं फार्मासिस्ट हूं और आपकी मेडिकल टीम का, जो मेडिकल टीम आपका ध्यान रखेगी उसका एक पार्ट हूं, उसका एक हिस्सा हूं। And I am here to ask you a few question, मैं यहां पर कुछ सवाल पूछने आया हूं आपसे about the What brought you to the hospital, कि आप किस वजह से हॉस्पिटल आए हैं, and discuss the medication you have been taking at home, और आप घर पे क्या-क्या मेडिकेशन ले रहे हैं। इफ देयर आर अदर्स, ठीक है, एक तो कहानी ये हो गई, ये सारे इस तरह से पूछ सकते हैं। If there are others in the room, अगर रूम में कुछ और लोग भी हैं, you should greet each person, तो आप एज ए फार्मासिस्ट सबको ग्रीट करें, दो चार लोग हैं तो ठीक है, in the room and then ask your patient, फिर अपने पेशेंट से पूछें, परमिशन लें उससे, to continue with the interview in the presence of other, क्या मैं सबके सामने आपका इंटरव्यू ले सकता हूं? For example you may say I have a few questions for you, मेरे पास आपके लिए कुछ सवाल है mister Smith, is it okay, क्या ये ठीक है फॉर मी, मेरे लिए, to speak to you with your family friends in the room, आपके परिवार वाले बैठे हुए हैं, इनके सामने आपसे सवाल जवाब कर लूं मैं, और would you prefer to be alone while we talk, या आप प्रिफर करेंगे अकेले रहना जब हम लोग बात करेंगे। ठीक है, अब कह रहा है, कहानी समझ में आ रही है ना बेटा, ये सब चीजें हमें सीखनी है, एक कहानी की तरह है ये, ठीक है, इसमें मेन मेन पॉइंट बना करके सब वैसे मेन ही पॉइंट है, इसमें इंटरव्यू टेक्निक लिखना पड़ेगा ये, ठीक है। इवन, क्योंकि यहाँ थोड़ा सा एग्जांपल देके समझाना पड़ेगा कि आप क्या सवाल पूछ रहे हैं, कैसे सवाल होंगे। Even if you have met the patient before, अगर आप पेशेंट से पहले ही मिल चुके हैं, you may want to remind the patient, ठीक है, तुम पेशेंट को दोबारा से रिमाइंड दिला सकते हो अपना रोल, कि तुम्हारा रोल क्या है, तुम कौन हो, specially if you are in hospital setting, और खास करके अगर आप एक हॉस्पिटल सेटिंग में हैं, हॉस्पिटल के फार्मासिस्ट हैं, where the patient may be overwhelmed by the many providers participating in his or her care, क्योंकि वहां पर उससे कोई ना कोई मिल रहा है, कभी कोई नर्स आ रही है, कभी कोई पैथोलॉजी से आ जा रहा है ब्लड सैंपल लेने के लिए, कभी कोई डॉक्टर उससे मिल रहा है, तो बहुत सारे लोग हैं, तो उसको आप दोबारा से अपना इंट्रोडक्शन दे सकते हो, ठीक है। मेकिंग अप्रोप्रिएट इंट्रोडक्शन, जब आप एक अच्छा से इंट्रोडक्शन दे देते हो, इंटरेक्टिंग रेस्पेक्टफुली, एक रेस्पेक्टफुल तरीके से उससे मिल चुके हो, मिल रहे हो with the patient and making the patient feel comfortable, और फाइनली पेशेंट को आपने कंफर्टेबल फील करा दिया है, विल बिल्ड एक्सीलेंट रैपर्ट, वो एक एक्सीलेंट तालमेल बैठा देता है आपके उसके बीच में, leading to a strong foundation. Foundation मतलब एक जड़, एक स्ट्रॉन्ग जड़, जड़ मजबूत कर देता है किसके लिए, पेशेंट फार्मासिस्ट रिलेशनशिप यहां पर एक स्ट्रॉन्ग हो जाती है। बात समझ में आ गई, क्लियर है? Now fourth, open and close ended questions, ठीक है। तो अब देखो यहां पर समझना है हमें कि open and close ended question में क्या है। Open ended questions are questions that require the patient to answer with more than simple yes और नो। हम इसको डिस्कस भी कर चुके हैं, जो ओपन एंडेड क्वेश्चन होते हैं उसमें केवल येस और नो में आंसर नहीं होता, पेशेंट खुल करके अपने आप को बताता है कैसे क्वेश्चन होता है, ये बात करेंगे, ठीक है। और नोड ऑफ द हेड, हम तुझसे पू-, आपसे पूछते हैं भाई तुमने गोली खाई, ऐसे कर दिया, खत्म हुई कहानी, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना है, ठीक है ना। अरे ओके, पानी वानी पी लो, थोड़ा रह गया बस, ठीक है, है बेटा, ठीक है ना, ये सब बातें पता है, इसको आप फास्ट फॉरवर्ड करके भी फटाफट देख सकते हो, जो मैं हर बार लेक्चर में बता देता हूँ। कोई आपको लगता है लेक्चर की सब पता है हमको और थोड़ा सा स्लो हो रहा है तो उसको थोड़ा सा आप वीडियो को फास्ट कर सकते हो, ऑप्शन है आपका पास, ठीक है ना, वीडियो देखते देखते वक्त। Okay, whereas closed ended questions generally limit the patient's response to either yes or no. Closed ended में केवल क्या होगा, यस और नो होगा या सर में हिला देगा, हम्म, नहीं, हम्म, हाँ, ठीक है। In general open ended questioning is preferred. General तौर पे ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Technique to use during patient interview to complete the patient to compel, sorry to compel, जिससे कि पेशेंट को मजबूर किया जाए to provide more in depth, जिससे कि अंदर, अंदर तक, गहराई तक की बातें वो बाहर निकाले, किसको लेकर के, बीमा-, बीमारी को लेकर के, ठीक है, कोई और बात नहीं निकलवानी है। एंड इंसाइटफुल रिस्पॉन्स, और उसके अंदर से रिस्पॉन्स आए हर एक चीज का। Because open ended question do not limit the patient to respond with a yes और नो, क्योंकि ओपन एंडेड क्वेश्चन में केवल पेशेंट यस और नो तक सीमित नहीं है, they encourage the patient to disclose more information. इसीलिए इस प्रकार के क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करने में, बताने में हेल्प करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल तौर पर बात करें, you can start the interview by asking a open ended question. आप इंटरव्यू स्टार्ट कर सकते हैं एक ओपन एंडेड क्वेश्चन से, जैसे कि such as how are you feeling today, आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं, ठीक है। और a close ended question such as are you feeling well today. देखो कितना अंतर आ गया, are you feeling well today, वो कहेगा यस या कहेगा नो, खत्म हो गया। अब वो कह रहा है how are you feeling today, वो कहेगा यार ठीक ठीक लग रहा है, लेकिन सुबह से कुछ हमको मालूम पड़ रहा है कि यहाँ दर्द हो रहा है और चलने में दर्द हो रहा है, तो सारी बातें वो खुल के बताएगा, ठीक है। द फर्स्ट अप्रोच, तो बात समझ में आ गई, क्लोज एंडेड क्वेश्चन और ओपन एंडेड क्वेश्चन का मतलब क्या है यहाँ पर। The first approach allows for patient to answer in free form. जो पहला अप्रोच है ओपन एंड वाला, पेशेंट यहाँ पे फ्री फॉर्म में जी भर के अपना आंसर दे सकता है and possibly give you more detail, और ज्यादा से ज्यादा डिटेल बताएगा about the condition of his और her health. Whereas the second way, जो दूसरा तरीका है, lead the patient to answer with either yes और नो, वहां पे केवल यस और नो बोल के छोड़ देगा। देयरबाय, इसीलिए limiting the information that you obtain from the patient, और इसी प्रकार जो सेकंड वाले अप्रोच है वो इंफॉर्मेशन को लिमिट कर देगी, लिमिटेड कर दिया, ठीक है यार, बस यस और नो में आंसर आया, ज्यादा बता ही नहीं पाया वो। This in turn may lead to the rapid sequence of more close ended question. अब इसके बदले में क्या होगा, जैसे ना are you feeling well today, उसने कहा यस, अच्छा तो आपको दिक्कत क्या हो गई थी, उसने कहा मेरे पेट में दर्द हुआ था, कब से दर्द हुआ था, फिर एक सीक्वेंस स्टार्ट हो जाता है एक क्लोज एंड क्वेश्चन का, ठीक है। तो क्लोज एंड क्वेश्चन के बजाय आप ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछिए। अब For example, if you ask the patient a close ended question such as do you take your medicine medications as directed by your physician, आपने एक सवाल किया डू यू टेक, क्या आपने मेडिकेशन ली है जो आपके फिजिशियन ने आपको लिखी थी, डायरेक्ट की थी? You will most likely receive a response of yes. वो कह देगा यस, जो उसने कहा था मैंने ली थी। लेकिन यहाँ पर एक खेल हो गया। क्या खेल हो गया? अब क्या है, although the patient may indeed be taking each medication as directed by his or her physician, कह रहा है यदि भी पेशेंट ने सारी मेडिकेशन ली जो उसको बोली गई, you may be missing the opportunity, लेकिन आपने एक अपॉर्चुनिटी मिस कर दी है to discover how the patient is actually taking each medication, कि पेशेंट सारी मेडिकेशन ले कैसे रहा है। ऐसा भी हो सकता है वो सुबह की भूल गया हो, सुबह खानी थी आठ बजे, उसने खाई बारह बजे, फिर दूसरी खा ली चार बजे, है ना, तो चार ही घंटे का गैप रहा, तो ये चीज तो मिस ही हो गई। उसने खाई तीनों गोलियाँ एक दिन में, लेकिन गैप करके खाई, एग्जैक्टली कैसे खाई पता नहीं चला। तो वही कह रहा है कि आपने मिस कर दिया अपॉर्चुनिटी। इंस्टीड अगर इसकी बजाय आप पेशेंट से पूछते एक ओपन एंडेड क्वेश्चन जैसे कि how are you taking this medication, कि आप ये दवाइयाँ कैसे खा रहे हैं, तो वो सब बताएगा कि मैं खा रहा हूँ, दिन में तीन बार खा रहा हूँ, सुबह कई बार नहीं खाता हूँ तो दोपहर को खा लेता हूँ, तो वो सारी बातें बता देगा फिर वो, ठीक है ना। The answer will likely include, अब आंसर कैसा होगा, सच एज द डोज, कितनी डोज खा रहा है, कितनी दिन में कितनी फ्रिक्वेंट, कितनी कितनी बार खा रहा है, कैसे कैसे खा रहा है, ठीक है। By gathering more information with open ended question you may learn that there are discrepancies. जब ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछते हो तब आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे डिस्क्रिपेंसीज हैं। डिस्क्रिपेंसीज मतलब एक डिफरेंस है, जिस तरीके से बताई गई थी और जिस तरह से खाई गई है वो एग्जैक्टली मैच नहीं कर रही है। जो बताई गई थी वो खा तो ली गई है, लेकिन जिस तरीके से बताई उस तरीके से नहीं खाई गई है, ठीक है। Between how the patient is actually taking the medication and how it has been prescribed, ठीक है, जिस प्रकार से प्रिस्क्राइब की गई है और उसने जिस प्रकार ली है उनके बीच में अंतर है, सेम नहीं है, ठीक है ना बेटा। तो ये चीजें थोड़ी सी समझने वाली हैं बस। अब क्या कह रहा था, use of open ended question enable you to gather more information. जो ओपन एंडेड क्वेश्चन होता है यहाँ से आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलती है from the patient and, uh, to be more complete and accurate in your assessment. तो इससे आप अपने असेसमेंट में, जांच पड़ताल में ज्यादा एक्सेस कर पाते हो, समझ पाते हो चीजों को और एक्यूरेट रहते हो। This in turn lead to appropriate patient specific care, और इस प्रकार से पेशेंट स्पेसिफिक केयर हो पाती है, ठीक है, किस पेशेंट को किस प्रकार की केयर चाहिए उसी के अकॉर्डिंग उसकी केयर हो पाती है। अब close ended question do play a role in communicating with patient, ठीक है, क्लोज एंडेड क्वेश्चन भी रोल प्ले करते हैं। However the use of close ended question should be specific to the information you want. जब आपको कोई खास इंफॉर्मेशन चाहिए तब आप क्लोज एंडेड क्वेश्चन पूछ सकते हो। For example, if you would like to know whether the patient took his or her blood pressure medication in the morning, अब आपको दोपहर में उसका बीपी चेक करना है। आप पेशेंट पूछेंगे आपने सवेरे, क्या आपने सवेरे बीपी की दवा खाई थी? वो कहेगा यस और नो। अब यहाँ पर आपको यस और नो में आंसर चाहिए केवल। तो यहाँ पर क्लोज एंडेड क्वेश्चन काम करेंगे आपके। तो ऐसा नहीं कि क्लोज एंडेड क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, पूछे जाते हैं लेकिन जरूरत पड़ने पर। तो ओके, तो you might ask did you take your blood pressure medication this morning, वो कहेगा यस, तो ठीक है, वो कहेगा नो, तो आप समझ जाना। तो क्लोज एंडेड क्वेश्चन और ओपन एंडेड क्वेश्चन के बारे में थोड़ा डिफरेंस है। यहाँ पर क्या डिफरेंस है? Answer with close ended question में क्या है? आंसर विद यस और no, answer are more in detail, answer जो है ज्यादा डिटेल में होते हैं। मे इंड्यूस डिफेंसिवनेस, है ना, वो अपने को बचाने की कोशिश करता है क्लोज एंडेड में। वो कहेगा दवाई खाई, वो कहेगा यार नहीं बोल दूँगा तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। नॉट इंड्यूस डिफेंसिव, वो कहेगा हाँ खाई थी लेकिन सुबह नहीं खा पाया था मैंने, दोपहर में खा ली थी, ऐसे बोल देगा। ईजियर टू फॉर्मुलेट, है ना, क्लोज एंड क्वेश्चन इजीली बन जाते हैं। हार्डर टू फॉर्मुलेट, ये क्वेश्चन बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। नॉट ऑब्टेन कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, यहाँ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है। यहाँ crucial in obtaining complete information, यहाँ पर हमको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। Allow patient to be passive, यहाँ पेशेंट कैसा रहता है? पैसिव रहता है कि यार मतलब खुद पूरी एक्टिव नहीं हो पाता पूरी तरीके से ड्यूरिंग द इंटरव्यू, मतलब जो खुद आंसर दे रहा हो पैसिव दे रहा है, यस नो ओके ठीक है। लेकिन यहाँ पेशेंट कैसा है? एक्टिव है। Allow patient present information in their own words, वो अपने शब्दों में सारी कहानी बता रहा है। Avoid specific subject and emotional expression, यहाँ पे इमोशनल एक्सप्रेशन नहीं है, ठीक है, स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स नहीं होते हैं। Allow specific subjects and emotional expression, यहाँ पेशेंट अपने आप को अंदर से एक्सप्रेस कर रहा है, सारी बातें बता रहा है। Refer to as pharmacist centred question, जैसे लास्ट में हमने देखा था क्लोज क्वेश्चन में उसने कहा कि तुमने दवाई खाई थी, तो फार्मासिस्ट सेंटर्ड क्वेश्चन है, फार्मासिस्ट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। और refer to as a patient centre question, इसको क्या कहते हैं, यहाँ पर हम लोग पेशेंट सेंटर क्वेश्चन इसको बोला जाता है। तो एग्जांपल है, has your doctor told you how to take this medication, क्या आपके डॉक्टर ने बताया कि मेडिसिन कैसे खानी, वो बोलेगा यस और नो। अब बोलेगा how has your doctor told you to take this medicine, आपके डॉक्टर ने कैसे बताया कि कैसे खानी है, अब वो बताएगा ऐसे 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 बताया, तो पूरी कहानी समझ में आएगा कि हाँ उसको दवाइयां समझ में आ गई हैं या नहीं आ गई हैं। क्लियर है बातें? Okay, now leading question. Leading question क्या होते हैं? लीडिंग क्वेश्चन का मतलब आप लीड करवा रहे हैं। कैसे? Leading question are those that suggest a particular answer, जहाँ पर एक पर्टिकुलर आंसर होता है। जैसे कि this question lead a patient to provide a response that he और she perceive to be the answer that the interview want to hear. Leading question मतलब यहाँ पर इस प्रकार से होते हैं कि जो इंटरव्यूअर सुनना चाहता है वही आंसर दे। कैसे? सुनो एग्जांपल के तौर पे, for example leading question, you do not miss any dose of your medication, तुम अपनी खुराक की कोई भी डोज मिस नहीं करोगे, डू यू, पक्का? तो बाय फ्रेजिंग द क्वेश्चन वो क्या कहेगा patient, yes, no I don't, पक्का मैं नहीं करूँगा मिस, यानी कि वो ये तो सुनना चाहता था, तो हो गया आंसर। तो लीडिंग क्वेश्चन कहते हैं। Silence, the role of silence during your interaction with patient is more significant. कई बार शांत भी रहना होता है ताकि पेशेंट अपने आप को पूरी तरीके से एक्सप्रेस कर पाए, ठीक है। By allowing movement of silence after asking a question, एक क्वेश्चन पूछने के बाद जब आप शांत हो जाते हो तब patient can reflect upon your question and provide more thoughtful. उसका जब शांत हो गया तो पेशेंट थोड़ा सोचता है और गहराई से सोच करके फिर उसका क्या करता है, एक्यूरेट रिस्पॉन्स करता है। However silence may also indicate that the patient has not understood your question. अगर पेशेंट साइलेंट है इसका मतलब ये भी हो सकता है, अगर आप साइलेंट हो तो पेशेंट अपनी सारी बातें सोच करके बताएगा, वो सोचेगा हमें मौका मिला बोलने का। और अगर पेशेंट साइलेंट है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि पेशेंट को आपकी बातें समझ में नहीं आई हैं। क्लियर है? वाई क्वेश्चंस, वाई क्वेश्चंस क्या होते हैं? As you are interviewing your patient, जब आप अपने पेशेंट को इंटरव्यू कर रहे हो, avoiding why question, why questions आपको बचने हैं वाई क्वेश्चन से। क्यों? For example, if you desire to learn why patient is missing doses of hydrochlorothiazide, for example अगर आप ये जानना चाहते हो कि पेशेंट ने अपने डोज हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड क्यों मिस कर दी, इंस्टेड ऑफ आस्किंग, बजाय इसके why do you miss your dose, ये क्वेश्चन पूछने के बजाय कि तुमने अपनी डोज क्यों मिस कर दी, आप ये पूछें what causes you to miss your dose और what are some reasons for missing your dose, क्या कारण रहा कि आप अपनी डोज नहीं ले पाए। ये एक अच्छा क्वेश्चन हुआ। आप बोले तुमने अपनी डोज क्यों मिस कर दी, ये डांटने ऐसा हो गया, समझ रहे हो बात को, ठीक है ना। The difference is subtle, difference बहुत सूक्ष्म है, छोटा सा है, बट वाई वाले में पेशेंट डरेगा, but it may be enough to affect the way the patient perceive the question. With why method the patient may feel need to defend him. अब वाई वाले में क्या है, पेशेंट अपने आप को डिफेंड, बचाने की कोशिश करेगा, whereas the what method allow the patient to reflect on his reason without feeling as thought you are offering judgment. और what question में वो ये सोचेगा कि भाई तुम अपना जजमेंट नहीं दे रहे हो, आप मुझसे पूछ रहे हो कि मैंने क्यों मिस कर दी, तो मैं अपना कारण बता देता हूं, ठीक है। तो वाई क्वेश्चन नहीं पूछना है पेशेंट से। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, वही सारी बातें हैं। Non verbal communication is the sending of message to और from your patient without the use of words. This type of communication play important role. ये तमाम वही सारी बातें हैं, ठीक है। आई कॉन्टैक्ट वगैरह, इसको आप वही सारी दो तीन लाइन यहाँ लिख दोगे, ठीक है। टेक्निक में नॉन वर्बल कम्युनिकेशन आपको फॉलो करना है। द इश्यू ऑफ रिलायबिलिटी, ठीक है। अब रिलायबिलिटी, भरोसे का पंगा, कि भरोसा कई बार नहीं होता है। During the patient interview you must assess the reliability of the information. You must assess the reliability of information, यानी कि जब आप इंटरव्यू ले रहे हो तो आपको पेशेंट जो इंफॉर्मेशन दे रहा है उसके ऊपर भरोसा है कि नहीं है। क्यों?
That is being conveyed to you. Many factors may affect the patient reliability. मतलब पेशेंट जो दे रहा है उसके भरोसे पे, मतलब यार ये इन्फॉर्मेशन गलत दे रहा है, फार्मासिस्ट को ऐसा लग सकता है। क्यों, किस कंडीशन में ऐसा लग सकता है? जब पेशेंट साइकेट्रिक कंडीशन, मतलब साइकेट्रिक हो, दिमागी तौर पर कमजोर हो, इंपेयर्ड कॉग्निटिव फंक्शन हो, उसका दिमाग सही तरीके से तालमेल ना बैठा पा रहा हो, इनएडिक्वेट मेमोरी रिकॉल, वो सही से याद करने में सक्षम ना हो, और even a lack of understanding of the question being asked, और क्या क्वेश्चन पूछा गया है उसको पेशेंट समझ ही नहीं पाया है। ऐसी सिचुएशन में जो इन्फॉर्मेशन निकल के आएगी वो सारी गड़बड़ होगी, तो इश्यू ऑफ रिलायबिलिटी हो सकता है कि फार्मासिस्ट तुम्हारी पेशेंट्स की बातों पर भरोसा ना करे। ऐसे सिचुएशन में one way to address potential unreliability is to cross reference. अब यहाँ पे हमें क्रॉस चेक करना है, कैसे? क्रॉस रेफरेंस द इंफॉर्मेशन, कैसे? From a variety of source, कई सारे सोर्स है including, including the patient profile. आप पेशेंट की प्रोफाइल चेक करेंगे कि क्या केस चल रहा है उसका, मेडिकल रिकॉर्ड्स देखेंगे, उसकी दवाइयां वगैरह देखोगे, and information from the pharmacy, pharmacy से उसकी इंफॉर्मेशन लोगे, भैया इसका हिस्ट्री दिखाओ जरा क्या है। And in some cases it may be necessary to include a care giver और family member in the interview session. और अगर जरूरत पड़ेगी तो केयर गिवर जो उसका होता है, जो उसकी देखरेख कर रहा होता है, या जो फैमिली मेंबर होता है, उसको साथ रख करके इंटरव्यू लिया जाता है। क्लियर है बातें? ओके, तो ये चैप्टर हमारा यहाँ पे फिनिश हो जाता है। और करना क्या है ये बात आप सबको पता है, पढ़ना है, रिवाइज करना है। Okay, all the best.